16 वर्षिय किशोरी की हुई संदिग्ध मौत थाना दक्षिन क्षेत्र भीमनगर गली नमबर 3 का मामला लोगों के बीच चर्चाएं कुछ दिन पूर्व मारपीट की चर्चाएं शव का कराया गया पोस्ट माटम फिरोजाबाद थाना दक्षिन क्षेत्र भीमनगर गली नमबर 3 में एक 16 वर्षिय किशोरी अंजली की संदिग्ध परिस्थितियों में बीती देर रात मौत हो गई सूचना पर पहुची थाना पुलिस शव को पोस्ट माटम के लिए जिला अस्पताल लेकर आई इस संबंद में जब थाना प्रभारी दक्षिन के सी युजी नमबर पर संपर्प कर बात की गई तो उनका कहना था कीवह बीमार्थी उसका इलाज चल रहा था, बीती देर रात मौत होने के बाद मार पीटादी की चर्चाओं को लेकर फिलहल शव का पोस्टमाटम कराया गया है, वहीं लोगों के बीच चर्चाएं थी, कुछ दिन पूर्व पिटाई के कारम उसकी तबियत बिगर गई थी, फिलहल शव को पोस्टमाटम ग्रह में रखवा दिया गया है तो यह कैसे मारा है ना जाड़ूं से यह खतम हो गई है तो क्यों मारा क्या कारण था इसका वो तो मैं तो कैर ऑस्पीटल में गई थी दो गंटे पहले अंजिली ने उससे बोलाता डॉक्टर से क्या कहते हैं डॉक्टर जी मेरी ममी ने जाड़ूं से मुझे मारा है मुझे मुझे और क्या कहते हैं टक्टर में मुझे जीच के मारा है फिर उसके बाद चाचा जी आ गए है चाय लेकर फिर चाचा जी से बहुत सुनाई है तो चाचा जी मैं दोक्टर ने चाचा जी को य यह का है प्लिस केस हो सकता है तो फिर चाचा जी ने पैच हुए है किसके डॉक्टर के तो फिर उन्होंने का में इसारे में इससे बोला तो मुझे बाद में बताना दोक्टर का नाम पता आपको क्या नाम नी बैसर नाम किया था क्या नाम मैं बता दूरी लेकिन कंपल्टर था इसे पिचान जाओ तो मैं इस डोक्टर कहां के थे दोक्टर कहां के थे बार नम्बर चार तो यह जो अंज़ी जी के पिता थे आप जो बता रहे हैं मेरे चाचा जी थे जहनोंने डोक्टर के हाथ पर जूड़े तो नोने भी अंज़ी को मारा है कि तो पिर किसने उनकी माने मारा है कि मां का क्या का रहता है मां बता जा रहा है यहां पर कुछ सो तेली ऐसा कुछ बता रहे हैं कितने बच्चे थे उनकी दूसरी वम्मीद एक पंदरे दिन का वार्ड और जे जो अंजनी थी यह की सोधली मां थी